नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
तमिलनाडु के CM एम के स्टालिन के बेटे उदयनिधि स्टालिन ने 2 सितंबर को सनातन धर्म की तुलना डेंगू, मलेरिया और कोरोना से की। उदयनिधि ने कहा कि मच्छर, डेंगू, फीवर, मलेरिया और कोरोना ये कुछ चीजें ऐसी है जिनका केवल विरोध नहीं किया जा सकता, बल्कि उन्हें खत्म करना जरूरी होता है। सनातन धर्म भी ऐसा ही है, इसे खत्म करना हमारा पहला काम होना चाहिए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उन्होंने कहा, सनातन क्या है? सनातन शब्द संस्कृत से आया है। ये समानता और सामाजिक न्याय के खिलाफ है। सनातन का अर्थ होता है स्थायी, यानी ऐसी चीज जिसे बदला नहीं जा सकता, जिस पर कोई सवाल खड़े नहीं कर सकता। उदयनिधि ने ये सभी बातें सनातन उन्मूलन कार्यक्रम में कही। उन्होंने कार्यक्रम के नाम की भी तारीफ की। उदयनिधि स्टालिन के इस कमेंट पर केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान, भाजपा नेता शहनवाज हुसैन और राम जन्मभूमि के प्रमुख पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। आचार्य सत्येंद्र दास ने कहा कि सनातन धर्म को किसी भी कीमत पर खत्म नहीं किया जा सकता। ये धर्म सदियों से चला आ रहा है और सदियों तक चलता रहेगा। उदयनिधि को सनातन का असल मतलब नहीं पता है। वे जो भी कह रहे हैं वो बिल्कुल गलत है। प्रधान ने कहा कि तमिलनाडु के कुछ लोगों की हकीकत अब सामने आ रही है। कुछ दिन पहले ही काशी तमिल समागम का आयोजन किया गया था और राज्य के हर गांव में भगवान जगन्नाथ की पूजा की जाती है। सनातन धर्म अमर है। ऐसे राजनीतिक बयानों से कुछ नहीं होने वाला।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।